पूरे राश्टपति ज्यानी जैल सिंग की एक सो तीनवी जैनती पक्वारा सह विचार गोश्टी का आयुजनी ज्यानी जैल सिंग अंसंधान शोच संसान आरा के द्वारा श्रीक्रिष्न चेतना समीटी सभागार आरा में किया गया आज पुर्व राष्पति ज्यानी जैल सिंग के एक सो तीनवी जैनती समारो हम लोग मना रहे हैं और यह होका आज करा हम ज्यानी जैल सिंग अनुसंधान और अंसोस संथान के बैनर तले मनाया जा रहा है और हर साल की भारती हम लोग भुट्रव राष्पति ज्यानी जैल सिंग के जैनती और पुर्णेती थी दोनों ही मनाते हैं ज्यानि जर्श की बहुत ही गरीब परिवास में पैदा हुए थे और अपने संघर, सीमानदारी और निष्ठा के वदावलत उन्होंने भारत का सर्वोच, पद, राश्पती, पद पराथ करके सुसोभीद किया और समाज को मान समान दिया और आज हमें इनके कर्टव निष्ठा यहां काज कलाको इनके व्यक्तित्व और कितित्व से यह सिक्षा मिलता है कि कोई भी व्यक्ति अगर इमानदारी निष्ठा और संघर्श के बदोलत उचाई से उचाई तक पहुँच सकता है और वह अपने मंजिल को पराप कर सकता है काम करते थे लकडी का काम करते थे और ज्यानि जैल सिंग जैदा परहा लिखा नहीं थे लेकिन पंदरा साल के उमर में इनमें सची देश भक्ति थी और सोतंत्रा सिनानी थे और 15 साल के उमर में ही इन्होंने अंग्रेजों के खिलाब संहर्ष किया और जेल भी गया, साथी साथ परहे लिखे कम थे लेकिन इनमें गजब की देश भगपी थी और उसी के बदोलत इन्होंने पंजाब का मुख मंत्री बने गिरिह मंत्री बने और फिर राश्पती बने तो हमारे जो दबे कुछले समाज हैं सोचित वर्व के समाज हैं इनके प्रती इनका अधुला रहता था और खाज करके बिहार में जो अस्तिती थी बिहार में जो अंति पैदान के व्यक्ति हैं उनके लिए वो काफी चिंतित रहते थे और अपने रास्पती काल में और बाद में भी हमेशा बिहार आते रहते थे और लोगों को जागरू करने का काम करते थे और साथी साथ आरा में भी आए विर्पुर सिंग स्टेडियम उनकी का घाटन किया हुआ है और साथी साथ विहार के प्रति उनका विशेश रूची रहता था और लोगों से जुराव रहता था